साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग, मजा मा केम चो कसा आहिस साथियों आज एक इंपोर्टेंट लीगल अपडेट में डिसकस करने वाला हूँ कि यदी 138 NIAAT के मैटर में कंसर्ण अक्यूस को एक्विट कर दिया जाता है यहां बरी कर दिया जाता है तो क्या उसकी अपील सेशन्स कोट में लाए करेगी या नहीं करेगी क्योंकि साथियों जब से 372 CRPC आया है तब से परिवादियों को ग्रेट कन्विजन हो चुका है उनका यह मानना कि हम विक्टिम है और हम हर सूरत में अगर एक्विटल है तो उसकी अपील कोट ओफ सेशन्स में दायर करके remedy as per law प्राप कर सकते हैं तो यह बात कितनी सज है कितनी जूट है इसका पूरा विसलेशन आज हम करने वाले हैं आज की वीडियो में सातियों जो मेरा वीडियो है यह बेस्ट है एक नएक दिस्टांथ पर जो की माननी है कलगत्ता ही कोट का है जिसमें इस सित्थी को लेकर एक डिटेल इंटरपेटेशन किया गया और एक वास्तविक निशकर जो है दिया गया सातियों मामला क्या है यह हमें समझना होगा फिर क्या-क्या law points रखे गए इसको समझना होगा और अगर हम भी ऐसे ही सित्थी से गुजर रहे हैं जहां परिवादी हमारे rights को affect कर चुका है यह करने वाला है तो वहाँ पर as per law rights क्या होने चाहिए उसे हम कैसे enforce कर सकते हैं यह स सब में खुल के आज इस वीडियो में डिसकस करने वाला हूं तो सबसे पहले copy लेजिए एक pen लेजिए और no down कीजिए जो बातें आपको जो है मैं लिखवा रहा हूं सातियों judgment जो है वो है कलगत्ता ही कोड का और concern जो parties हैं उनके नाम है मैसस टोडी इन्वेस्ट इन्वेस् correspondent है उसने एक complaint जो है दायर करी section 138 NIA के अदर इस complaint पर जो है concern accused को तलब किया गया और concern accused को trial के बाद जो है court ने बरी करा क्योंकि court ने कहना यह था कि it is not a case proved by the concern complainant under section 138 of the NIA जब accuse जो है बरी हो गया तो वहां पर concern परिवादे ने एक appeal जो है prefer करी before court of sessions उसका यह कहना था कि यह फैसला जो है trial court का गलत है और जो equitable किया गया है उसे satisfied किया जाए और accused को 138 NIA के तहरे guilt hold किया जाए पर यहां पर जब accused appear हुआ तो उसने एक अपति जो है raise करी उसकी अपति क्या थी कि concerned complainant victim नहीं है तो court को क्या तरह करना था whether a complainant is a victim within a preview of CRPC और दूसरी बात अगर परिवाद नहीं कर सकता सातियों यहां पर जो learned advocate appear हुए उन्होंने supreme court का judgment जो है cite कर दिया जिसका citation है 2013 volume number 2 supreme court cases page 2017 he pointed out that the principle of law settled in the judgment of Subhash Chand it is clearly held that in a case instituted on a complaint and order of equitable is passed कि अगर case जो है वो complaint पे है और order of equitable pass कर दिया गया है और वहां पर concern परिवाद को खारिच कर दिया गया है उस condition में परिवादी के पास एक ही remedy है to file an appeal as per section 378 sub clause 4 of the CRPC before the honorable high court वहां पर remedy जो है justice court के पास में लाए नहीं करती है यहां पर वरतमान केस में भी एक परिवाद है section 138 जो कि एक private complaint है जिस पर ब्यान हुए और ultimately concern accused को जो है एक्विट किया गया उसका ये भी कहना है कि यहां पर concern परिवादी जो है विक्टिम की परिवाशा में नहीं आता है और उसे किसी भी रूप में विक्टिम नहीं मान सकते है और नहीं उस preview में कोई भी remedy उसे परदान कर सकते हैं साथियों court ने यहां पर section 322 CRPC को लिखा और यह specific किया कि no appeal shall lie from any judgment or order of criminal court except as provided by the court of CRPC तो कुल मला की बात समझ में आती है कि appeal करना matter of right नहीं है अगर यह right आपको CRPC में दिया गया है तो ही appeal lie करेगी पर यहां पर एक proviso भी है कि victim का भी right है to prefer an appeal against the order passed by the court acquitting the accused or committing for a lesser offense or imposing inadequate compensation तो यहां पर एक बात is first है कि victim में appeal पेश कर सकता है यदि किसी case में accused को acquit कर दिया गया हो यह sentence जो है वो inadequate है यह मुआफजा यह compensation जो है वो inadequate है और victim को जो है define किया गया section 2 सक्लॉस WA CRPC के अंदर means a person who has suffered a loss इसको कि loss हुआ है या injury हुई है caused by the reason of at or omission of accused जो कि accused के at यह omission का जो है outcome है तो उस preview में वो जो है victim है अब परिवादी जो है section 138 का क्या यह victim की परिवादी में आता है या नहीं आता है court को यह भी examine करना था court ने लिखा the caution has been arising before different authorities and principle is settled even by the decision of आंदरबदेश हाई court in श्रिमती P. Vijay लक्षमी versus S.B. Sarwana it has been categorically decided by the honorable आंदरबदेश हाई court that a component under section 138 of the N.I.E.A. cannot be categorized as a victim in term of section 2 subclose WA of the CRPC तो जब वो consent परिवादी या consent component victim ही नहीं है तो किसी भी रूप में वो 332 CRPC के तहट appeal दायर करने के दिकारों को नहीं रखता है court ने लिखा कि यह position सुप्रिम कोट ने भी clear कर दी है और सुप्रिम कोट का भी यह कहना है कि अगर परिवाद है और वहाँ पर consent accused बरी हुआ है एक्विट हुआ है तो वहाँ पर परिवादी किसी भी रूप में अपील दायर नहीं कर सकता है स्वैम को विक्टिम मानते हुए तो उसके पास remedy किया है section 378 subclose 4 CRPC की पर 302 CRPC के तहट appeal दायर नहीं कर सकता है तो court ने specific किया before the amendment of the court in 2009 the remedy available to the component is to file the appeal before the honorable high court as per section 378 subclose 4 of the CRPC तो यहाँ पर यह चीज़ specific की गई है कि जब concern परिवादी ही विक्टिम नहीं है ना ही उस category में आ सकता है तो उस preview में section 332 CRPC लायर नहीं करेगा remedy जो है वो section 378 subclose 4 CRPC के तहटे तो court ने दोनों ही points जो है answer करे सबसे पहली बात कि परिवादी विक्टिम नहीं है और दूसरी बात being the component he could file an appeal as per section 378 subclose 4 CRPC before the honorable high court वो before constant sessions court सामने जो है appeal दायर नहीं कर सकता तो कुल मिला कि एक अच्छा फैसला accused के पक्षमें एक अच्छा फैसला defense के पक्षमें तो गवराई नहीं अगर आपके विरुद भी constant परिवादी ने equitable के perspective में sessions court में appeal दायर करकी है और उसने 302 CRPC का अबलमन लिया है तो यह citation आपके काफी काम आने वाली है इस citation को rely करें अपने objections पेश करें और अगर कोई भी proceeding against law चल भी रही है तो वहाँ पर court में आप recall लगा सकते हैं यह recall permissible है और court से कह सकते हैं कि चुकी और सुप्रिम कोर्ट का law कलगत्ता हाई कोर्ट का law है आंदरा परदेश हाई कोर्ट का law है और settled position आ चुकी है इन देट स्नेरियो इस proceedings are continued तो यह abuse of process होगा हमारे जो basic rights है उसको affect करने वाला होगा